So, Hello Friends, I'm Hussik and you're watching Wrestling Books तो guys इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीने से मैचेज के बारे में जो की आज की रो में कनफर्म हो चुके हैं रिसल मेनिया 35 के लिए तो guys इस वीडियो को पूरा देखना वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली है चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो guys पहले वात कर लेते हैं कि रिसल मेनिया 35 का में इवेंट कौन होने वाला है तो guys आज की रो में ये कनफर्म हो चुका है कि रोंडार आउजी वरसेज बेककी लिंच वरसेज सारलेट फ्लेर का जो मैच होने वाला है वही होने वाला है रिसल मेनिया 35 का में इवेंट तो guys आज की रो में रोमन डेस ने अपना रिटर्न किया और ड्रू मेकेंटार के चलेंज को एकसेप्ट कर लिया है तो guys इनका मैच होने वाला है अब फिक्स हो चुका है रिसल मेनिया 35 के लिए अच्छा मैच दिखने वाला है इन दोनों सुपरस्टार के बीच अच्छे मूज भी दिखने वाले है बट देखना ये होगा कि इस मैच का विनर कौन निकलता है मैं तो personally इस मैच के लिए काफी excited हूँ क्योंकि दोनों सुपरस्टार बिल्कुल तगड़े है फिर गाई जो अगला मैच फिक्स हो हुआ है रिसल मेनिया 35 के लिए वो हुआ है सासा बैंक्स एंड बेली वर्सेज तमीना एंड नाया जेक्स वर्सेज दा आइकोनिक्स वर्सेज नाटालिया एंड बेथ फिनिक्स के बीच यह फेटल फोर्वे मैच है और अच्छा मैच दिखने वाला है क्योंकि चारों टीमें बिल्कुल जवर्दस्त है मैंने पहले भी बोला था कि यह मैच अगली दों में कनफर्म हो जाएगा और भी यही यह मैच कनफर्म हो चुका है रेसलमेनिया 35 के लिए फिरगा जो अगला मैच कनफर्म हो आई रेसलमेनिया 35 के लिए वो हुआ है फिन बेलर वर्सेज बॉबी लेसली के बीच अच्छा मैच दिखने वाला है क्योंकि इसमें साइध रूमर्स ये हैं कि डीमन फिन बैलर का रिटर्न होगा और जब भी डीमन फिन बैलर आते हैं तो उनकी जीत पक्की होती है तो मैं तो काफी एक्साइटेड हूँ कि डीमन फिन बैलर जल्द आएं और रिसल मेनिया 35 के लिए बस एक हपते ही बाकी है तो गाइस यही थी कुछ अपडेट्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करो चैनल पने है तो चैनल को सब्सक्राइब करके उस बैल आइकन को भी प्रेस कर दो ताकि हमारी नई वीडियो आप लोगों को सबसे पहले मिले तो मिलते हैं गाइस अगले रिसलिक वीडियो में जय हिंद जय भारात